अस्सलाम वालेकुम। आज हम फ्रांसिस बेकन का ऐसे Of Studies डिस्कस करने जा रहे हैं। फ्रांसिस बेकन जो थे वो फिफ्टीन सेंचुरी यानी एलिजाबेथ एज के राइटर थे, ठीक है, जिन्हें बाद में जाके वजह शोहरत मिली, ठीक है, और और इसके जो एसेज हैं वो बहुत ज़्यादा फेमस हैं, ठीक है। हम ऑफ ब्यूटी को पहले डिस्कस कर चुके हैं, आज हम डिस्कस करेंगे Of Studies, ठीक है। तो ये फ़िलासफ़ी ऑफ साइंस इसकी वजह से जो था ना, ठीक है, साइंटिफिक आइडियाज़ की वजह से बहुत ज़्यादा मशहूर था, ठीक। फ्रांसिस बेकन जो थे वो पॉलिटिक्स में भी थे, ठीक है, और वो ऐसे राइटर भी थे, ठीक है, तो उनके ऐसे बहुत ज़्यादा फेमस हैं।
जो ये ऑफ स्टडी ऐसे है फ्रांसिस बेकन का, इसमें सबसे पहले फर्स्ट लाइन आती है कि study of delight for ornament and for ability, ठीक है। इसमें इसने स्टडीज़ के बेनिफिट एक ही लाइन में स्टडी के तीन बेनिफिट बता दिए हैं, ठीक है, एबिलिटी, ठीक है, ऑर्नामेंट एंड डिलाइट। अब बेकन ने डिलाइट का लफ्ज़ क्यों यूज़ किया है, क्योंकि बेकन जब लिखता था इस टाइम पर जो लोग थे वो इंटरटेनमेंट के तौर पर बुक्स इस्तेमाल करते थे, ठीक है, अपने आंसर्स के क्वेश्चंस के को रिलाई करते थे, ठीक है। फिर उन लोगों में क्या होता था कि प्लेजर मिलता था, उस उनको एक डिलाइट मिलता था उससे, ठीक है। तो इसलिए जो है बेकन ने यहाँ पे डिलाइट का लफ्ज़ यूज़ किया है, ठीक। अब उसने फर्दर नेक्स्ट लाइन में बताया हुआ है कि the chief use for delight is the privateness and retiring, ठीक है। इसका मतलब ये है कि जो चीफ वर्ड का जो वर्ड है, ठीक है, रिटायरिंग और प्राइवेटनेस, इसमें इसमें उन्होंने बताया हो कि अब एक बंदा जो बुक्स पढ़ता है, ठीक है, तो वो अटैच हो जाता है, ठीक है, अपने ऑथर्स के साथ, ठीक है, और जो वो इन वर्ड्स में एक तरह से लॉस्ट हो जाता है। इस तरह हम बुक्स पढ़ के जो है हमें एस्केप मिलता है, ठीक है, फ्रॉम the world, ठीक है, आउटसाइड ऑफ वर्ल्ड, ठीक है। हम बुक में इतना मगन हो जाते हैं कि हम दुनिया को भूल जाते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें हमें एक चार्म मिलता है, ठीक है, एक रिलैक्सेशन मिलती है, एक स्टैटिक प्लेजर मिलता है, ठीक है, उसमें इसलिए हमें, ठीक है, वर्ड जो है उसने डिलाइट का वर्ड यूज़ किया हुआ है। उसके बाद फिर नेक्स्ट वर्ड क्या था जो अब ये वो ये प्लेजर जो है, ठीक है, वो उनको प्लेजर मिलता था। प्लेजर की टाइप्स होती हैं, ठीक है, जो रीडर रीडर का फ़र्क होता है, ठीक है, डिफरेंट टाइप के जो प्लेजर मिलते हैं, लाइक अगर मैं जो हूँ वो फिक्शन की बुक्स वगैरह में पढ़ के उन उससे मुझे प्लेजर मिलता है, ठीक है, मे बी आपका ऐसा ना हो, आप जो है वो हिस्टोरिकल बुक्स पढ़ते हो, ठीक है, ठीक है, जो आप इस तरह आपको उसमें प्लेजर मिलता होगा, ठीक है, तो वो जो है वो रिलैक्सेशन लगती होगी। इस तरह ये डिफरेंट पर्सन टू पर्सन, ठीक है, ये प्लेजर चेंज हो जाता है, डिफरेंट होता है, ठीक है। उसका जो सेकंड पर्पस बताया हुआ है वो है ऑर्नामेंट का, ठीक है, और वर्ड ऑर्नामेंट का जो वर्ड है वो इस सेंस में यूज़ किया है कि स्टडी जो है एक बंदे को हेल्प करती है, ठीक है, to earn requirements of behaviour according to convictions of society, ठीक है। आजकल के जो सोसाइटी में किस तरह एथिक्स हैं, बिहेवियर ज़रूरी हैं, वो सारा जो है वो इस सेंस में आ जाता है, ठीक है। और स्टडी हमें सिखाती है, प्रॉपर कंडक्ट करना सिखाती है, ठीक है। और जो हम लोग लाइक कम्युनिस्टिक कम्युनिस्टिक एस्टेब्लिश जो लोगों इससे मिलकर हमें एक्सपीरियंस वगैरह मिलता है, थिंकिंग कैपेसिटी जो बढ़ती है, ठीक है, और हम एक्सप्लोर कर एक्सप्लोर करते हैं चीज़ों को, ठीक है, ये हमारी थिंकिंग जो कैपेसिटी है उसको इन्हेंस करती है, लाइक एक बंदे को वॉइस बना देती है, ठीक है। अगर नेक्स्ट टाइम में बेकन ने टैग किया हुआ है ऑर्नामेंट को, ठीक है, और डिस्कोर्स को, ठीक है। डिस्कोर्स बेसिकली डिस, ये डिस्कशन होती है, कम्युनिकेशंस होती हैं लोगों के दरमियान, ठीक है, जैसे दूसरे लोगों को जो दूसरे लोगों को इंटरेक्ट करती है, ठीक है, अपनी तरफ, और हमें इस तरह एक्सपीरियंस मिलता है, हमारी थिंकिंग एबिलिटी इन्हेंस होती है, ठीक है, और इंटरप्रिटेशन इन्हेंस होती है। ये हमारी जो है ऑर्नामेंट सेंस में इस वर्ड में यूज़ किया हुआ है। उसके बाद उसने जो एक पर्सन है उसकी पर्सनैलिटी को ये इम्प्रूव करती है, ठीक है, उसके एक्सप्रेशन को इम्प्रूव करती है, जिससे हमें जो है वो कम्युनिकेशन स्किल मिलती है, ठीक है, और जो डिस्कोर्स से हमें चांस मिलता है कि हम लोगों को अपनी स्पीकिंग पावर, ठीक है, उसमें उसके ज़रिए जो फील्ड जो उसकी फील्ड के ज़रिए हम इंक्रीज़ कर सकें, ठीक है। हमारा जो पर्सनल लेवल है ये होता है कि जो रिलीजियस लेवल होता है, ठीक है, ये डिस्कोर्स करते हैं लोगों से। फिर क्या होता है कि कहता है कि हम लोगों को जो अंदर जो ना एक कॉन्फिडेंस आ जाता है, जब हम लोग स्पीकिंग करेंगे, ठीक है, लोगों के साथ हम इंटरेक्ट करेंगे, ठीक है, हमें चीज़ों के बारे में पता होगा, हमारा नॉलेज होगा, तो उससे हमें क्या होगा कि हमारे अंदर एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा, बोलने का कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और इस तरह हमने जो है वो थर्ड स्टडी पर्पज़ बताया इसने, ठीक है, फ्रांसिस बेकन ने, वो ये कि एबिलिटी, ठीक है, एबिलिटी टू इंटरप्रेट और to observe situation specially in regard of a business matter, ठीक है। बुक्स पढ़कर हम लोगों को एक तरह से एबिलिटी मिलती है कि हम क्या करें, हम लोग ऑब्जर्वेशन करें, ठीक है, लोगों की, ठीक है, हम इन हाँ, जो जो हम सिचुएशन को कैसे इंटरेक्ट करना है, हम लोगों ने सिचुएशन को कैसे ऑब्जर्व करना है, ऑब्जर्व करने के बाद हम लोगों ने सिचुएशन को कैसे लेना है, ठीक है, बिजनेस आइडियाज़ वगैरह में हमने इसको कैसे यूज़ करना है, इस तरह ये एबिलिटी मिलती है, ठीक है। और फिर
फिर वो अपना एक हाई स्टैंडर्ड सेट करता है इन अ फ्लॉलेस वे, ठीक है। इस तरह हमारी जो विजन है वो भी स्ट्रॉन्ग होती है, क्योंकि एक पर्सन वाइस जो है उसको ये जान वो ये जानता है, ठीक है, there is something to given there given to learn, ठीक है, तो कुछ सीखने को ज़रूर मिलता है, ठीक है। हमारा इस तरह ये हमारे अंदर ये एबिलिटी क्रिएट हो जाती है। उसके बाद नेक्स्ट लाइफ में उसने क्या कहेगा, for expert man can exert perhaps of particular, मतलब इसमें फ्रांसिस बेकन ने ये बात क्लियर की है कि there is a different between expert and educated man, ठीक है, मतलब एक्सपर्ट मैन और एजुकेटेड मैन में डिफरेंस होता है, ठीक है। अब जो एक्सपर्ट मैन है वो क्या करेगा कि वो मैटर्स जज करेगा, ठीक है, वन बाय वन, ठीक है। उस तरह वो क्या करेगा कि जो Execute then according to experience, ठीक है। वो क्या करेगा कि एक्सपर्ट मैन क्या होगा कि जो वो डेवलप कर रहा है, ठीक है, जिस चीज़ में वो एक्सपर्ट होगा वो उस चीज़ को अपने एक्सपीरियंस की नज़र से देखेगा, ठीक है। वो चीज़ों के पास, वो चीज़ों के पास जाएगा, उनको जज करेगा, उससे रिलेटेड, ठीक है, उसके मटेरियल जो है वो कलेक्ट करेगा, ठीक है, सिचुएशन को इस तरह वो हैंडल करेगा, ठीक है, क्योंकि उसका उस फील्ड में एक्सपीरियंस होगा, ठीक है। तो वो अपने एक्सपीरियंस को, अपनी स्ट्रेटजीज, अपने एक्सपीरियंस को देखते हुए अपनी स्ट्रेटजीज बनाएगा। लेकिन एजुकेटेड मैन क्या होगा कि वो एजुकेटेड मैन के पास हर फील्ड के बंदे, हर फील्ड का बंदे का एक्सपीरियंस होगा, ठीक है, उसको पता होगा, ठीक है। फिर वो क्या करता है कि वो अपने जो हैं वो अपने प्लान को अच्छी तरह से कैरी करेगा, ठीक है, in officially way, hence learn by man और बेस्ट, ठीक है। मतलब अब फॉर एग्जांपल जैसे कि आपको एक बिज़नेस मैनेज करने का एक्सपीरियंस है, ठीक है। अब ये है कि आप जो हैं वो अच्छे तरीके से मैनेज कर लेते हो बिजनेस को। अब दूसरे बंदे ने बीबीए किया हुआ है, ठीक है, आपके पास जस्ट एक्सपीरियंस है, लेकिन उसके पास बीबीए की डिग्री है, उसका नॉलेज है, वो क्या करेगा, वो कन्विंस करेगा, ठीक है, अपने क्लाइंट्स को, ठीक है, उसको अच्छे तरीके से डील करेगा, कंपनी को डील करेगा, ठीक है, क्योंकि उसके पास सब कुछ है, उसके पास नॉलेज है, ठीक है, नॉलेज is a power, उसने ये सब चीज़ें पढ़ी हुई हैं, ठीक है। तो इसके अलग अलग उसको एक्सप्लोर करेगा, अपने तरीके को, अपने वेज़ को, अपने आइडियाज़ को, अपने प्लान्स को एक्सप्लोर करेगा। तो इस तरह से तो एक लर्निंग मैन जो होता है वो ज़्यादा एफिशिएंट होता है देन एक्सपर्ट मैन, ठीक है। वो क्रिटिकली एग्जामाइन कर सकता है, ठीक है, उसको जो है राइट कंक्लूजन आता है, ठीक है। उसके बाद यह कि to spend too much timing study slow to we then too much for ornament affection and make judgement by the rules for scholar. अब बेकन ने एक्सप्लेन किया हुआ है कि जो ज़्यादा पढ़ना है ना वो एक बंदे को स्लगिश बना देता है, लेजी बनाता है, ठीक है। अब जैसे एक बहुत ज़्यादा फेमस कोट है, ठीक है, too much of anything is good for nothing, ठीक है, कि हर चीज़ का जो है वो वो पढ़ना, ठीक है, वो गुड फॉर नथिंग, ठीक है, कि ऐसी चीज़ से बेहतर है, ठीक है, ज़्यादा पढ़ना। तो अब इसमें क्या है कि हम जो ज़्यादा स्टडी करते हैं, ठीक है, वो ओवर इंटेलिजेंस होती है, वो क्या करती है कि हमें अलर्ट करती है डिज़ायर ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस, कि हमको हम लोगों को ज़्यादा तो किसी चीज़ में ना ज़्यादा होना चाहिए और ना कम होना चाहिए, neither we should exceed और not fall of nothing, ठीक है, ना तो हमें किसी चीज़ में, ठीक है, लिमिट क्रॉस करनी चाहिए और और ना ही सुस्ती दिखानी चाहिए, ठीक है। जैसे क्या होता है कि लाइफ में बहुत ज़्यादा अनस्टेबल हो जाती है हमारी, और ठीक है, और जो कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं वो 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 रिजल्ट हो जाते हैं, ठीक है, और डिवेस्टिंग होते हैं, ठीक है। और ये क्या है कि अब जैसे इसने फिर आगे क्या किया हुआ है कि use too much for ornament, ठीक है, अफेक्शन, ठीक है, उसका ये मतलब है कि कोई बंदा जी अपनी नॉलेज को बहुत ज़्यादा यूज़ करता है, ठीक है, दूसरे बंदों के साथ, ठीक है, कन्वर्सेशन में, तो वो एक तरह से शो ऑफ कराया जाता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल कि जैसे हम हम जो जानबूझकर इंग्लिश बोल रहे होते हैं कि लोगों के सामने, ठीक है, उन लोगों के सामने जिन्हें जो जिनको इंग्लिश का समझ ही नहीं होती, ठीक है, तो वो ये समझते हैं कि ये शो ऑफ कर रहा है, ठीक है, वो एक जैसे बड़ी इंग्लिश आती है आपको, ठीक है, ये होता है कि लोगों को फिर ये लगता है कि आप जो लोग हैं वो शो ऑफ कर रहे हैं, तो अपनी स्टडीज़ को भी अपनी नॉलेज को भी शो ऑफ कर रहे होते हैं लोग, ठीक है, ये तो ये चीज़ है, ठीक है, ओवर यूज़ आ जाता है। For the use of wisdom or studying in ordinary circumstances make man appears like a striking pressing by affection greeting importance, ठीक है, वही बात आ गई कि अपनी स्टडीज़ से दूसरों को इम्प्रेशन दिखा इम्प्रेस करना, ठीक है, आप उनको इम्प्रेस करना चाह रहे हैं, आपके पास इतना नॉलेज है नहीं, लेकिन आपको ये इंडिकेट कर रहे हैं showing off the knowledge then to make the judgement wholly by the rule scholar, ठीक है। बेकन ने पॉइंट आउट किया हुआ है कि स्कॉलर जो हैं वो that seem to be silly, ठीक है, left to the moral degradation of he make जज बाय सिली बाय रूल्स। और अगर एक बंदा स्कॉलर है जो रूल्स बनाता है, ठीक है, और जज कर जज जजमेंट की बना पर, ठीक है, और जजमेंट करता है कि वो स्लगिश, फिर वो जब जजमेंट करता है तो वो स्लगिश कहलाता है, ठीक है, और स्टूपिड कहलाता है, ठीक है, क्योंकि देखो ना जो ज़्यादा रूल्स हैं, ठीक है, वो हमारी एबिलिटी जो है उनको इंक्रीज़ करते हैं, ठीक है, थिंकिंग कैपेसिटी को इन्हेंस करते हैं, ठीक है। So making each and every judgement of life with the help of knowledge, ठीक है, इज़ अ फुलिश एक्ट, ठीक है। अब ये क्या है कि यहाँ पे क्या होना चाहिए कि इसने फिर बेकन ने क्या बताया कि एक बैलेंस होना चाहिए स्टडी और दूसरी एक्टिविटीज़ में between ornament and judgmental unpractical. वही बात आ गई कि जो between studyings and other activities delight, ठीक है, कि डिलाइट का हिसाब बताया हुआ है कि जैसे मैंने एक्सप्लेन किया है कि मतलब लोगों को जो है वो एस्थेटिक प्लेजर मिलता है स्टडिंग से, लेकिन हम लोगों को ज़्यादा स्टडी भी नहीं करनी चाहिए, ठीक है, अदर एक्टिविटीज़ में भी हिस्सा लेना चाहिए, ठीक है, और दूसरी एक्टिविटीज़ में भी इन्वॉल्व होना चाहिए, ठीक है। ये नहीं होना चाहिए कि हम लोग पढ़ते रहें तो बस पढ़ते रहें, इस तरह हम लोग क्या है स्लगिश हो जाएंगे। अगर हमारे पास नॉलेज आ ही गया तो उसको शो ऑफ नहीं करना चाहिए, ठीक है, मतलब ये नहीं पढ़ना बताना चाहिए कि हमारे पास जस्ट नॉलेज ही है, ठीक है, हमारे पास बहुत ज़्यादा नॉलेज है, ठीक है, और स्टडीज़ ही आया है, मतलब ये शो ऑफ वाले एरिया में आ जाता है, तो इसको हमें नहीं अपनाना चाहिए। उसके बाद अगर हमारे पास नॉलेज है, ठीक है, एबिलिटीज़ हैं, तो उसको प्रैक्टिकली भी यूज़ करना चाहिए, ठीक है। आगे न्यूट्रल एबिलिटीज़, ठीक है, न्यूट्रल न्यूट्रल एबिलिटीज़ जो होते हैं वो that means planning by studying themselves giving for direction to much at large scale by bonding by experience, ठीक है। अब वो क्या बात कर रहा है कि बेसिकली बेकन ने हमारे नेचुरल एबिलिटीज़ को, इंसान की नेचुरल एबिलिटीज़ को कंपेयर किया है एक नेचुरल ट्री के साथ। उसको पॉइजनिंग की ज़रूरत होती है, ठीक है, एक ग्रोथ की ज़रूरत होती है, कुछ वाटर की ज़रूरत होती है, फूड की ज़रूरत होती है। उसने उसको कंपेयर किया हुआ है कि उसका क्या मतलब है कि जो प्लांट है Which could grow any direction, ठीक है, उसको फिर कट ऑफ भी किया जाता है, ठीक है, उसको एक प्रॉपर वे में फिर ग्रो किया जाता है, ठीक है, और उसकी ट्रीटमेंट की जाती है, ठीक है। इसी तरह उसने इंसान को, नेचुरल को, ठीक है, उसकी नेचुरल स्टडी में जो है वो कंपेयर किया हुआ है कि उसको जो स्टडी है वो उसको इन्हेंस करती है, ठीक है, एक रीडर का जो नॉलेज है, ठीक है, वो बढ़ता है, ठीक है। फिर वो क्या कहता है कि that means will unfeel the person again experience, कि जब एक बंदे का स्टडी जो है वो फ़ायदा नहीं पहुंचाती, एक बंदे को स्टडी तब तक फ़ायदा नहीं पहुंचाती जब तक उसके पास एक्सपीरियंस ना हो। बेकन ये सजेस्ट करता है कि नॉलेज विल बी कंप्लीट, ठीक है, जब आपके पास इस चीज़ का एक्सपीरियंस आ जाता है। जैसे एक बंदे के पास ठीक है, नॉलेज है, ठीक है, स्टडी कर रहा है वो बहुत ज़्यादा, लेकिन उसको तब तक उसका फ़ायदा नहीं होगा जब तक वो उसका एक्सपीरियंस नहीं करेगा, ठीक है। जैसे जो आइस केक है, ठीक है, उसके ऊपर जो आइसिंग होती है ना, वो उसको ज़्यादा ब्यूटीफुल बनाती है। इस तरह जो स्टडीज़ हैं उसके बाद जब हम एक्सपीरियंस करते हैं तो वो उसको और ज़्यादा अच्छा बना देता है, ठीक है। अब एक्सपीरियंस भी ज़रूरी है, ठीक है, एक्सपीरियंस जो होता है वो स्टडी को ज़्यादा और ज़्यादा अच्छा बना देता है। अब crafting man content studying simple one admire them and wise man use them. तो इसमें बेकन ये बात यूज़ की है कि ये बात क्लियर कर दिया कि जो क्राफ्टिंग मैन होते हैं ना, उनके पास जो है वो एप्रिसिएशन नहीं होती स्टडी फॉर स्टडीज़, ठीक है। वो जो वो जो है वो क्या है कि ऑब्जेक्टिव कम्प्लेक्स कर रहे होते हैं, ठीक है, थ्रू अदर वेज। लेकिन जो सिंपल मैन होता है ना, वो उसके पास रूल होता है, वो दूसरे को जो है वो उसके पास इम्प्रेसिव स्टडी होती है, और वो जो वाइस पर्सन होता है, और वो जो होता है कि wise person inherited drop on the ideas speed from studies, ठीक है। मतलब जो वाइस पीपल होता है और सिंपल मतलब पर्सन होता है, वो क्या कहता है कि वो स्टडी को यूज़ करता है लाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। इस तरह यहाँ पर बेकन ने पीपल की डिफरेंट जो उनके बारे में जो उनकी कैपेसिटीज़ हैं, ठीक है, उनके एबिलिटीज़ उसके बारे में बताया हुआ है, ठीक है, उनकी इंटेलेक्चुअल कैपेसिटी, ठीक है, उसके बारे में बताया हुआ कि डिफरेंट प्रोसेस बताया हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट लाइन आती है कि read not to the contracted in a configured not to believe and fragmented not to find talk and disable and consider. फिर क्या है कि इसने एम बताया हुआ है स्टडिंग का और इंक्वायर नॉलेज का, ठीक है, that must not be not be aggressively refused other opinion, ठीक है, other opinion pointed discussion और argument study should not enable to weigh facts analyse aggressively. क्योंकि हम लोग uh, को ये सिखाते हैं कि फजूल डिस्कशन और रीडिंग करना, नॉलेज को गेन करना, इससे ये नहीं है कि हम फजूल जो डिस्कशन है उसका पार्ट बने, ठीक है। अगर हमारे पास स्टडीज़ हैं, हमारे पास एक्सपीरियंस है, तो इसका ये मतलब नहीं है कि हम जो है फजूल की डिस्कशन का पार्ट बने, फजूल की बहस स्टार्ट कर दें कि नहीं हमें तो आता है, ठीक है। इसलिए हमें यही चीज़ जिसका जो वर्ड है, ठीक है, उसके लिए हमें वेट रखना पड़ता है, ठीक है, फैक्ट्स को पढ़ना पड़ता है, फैक्ट्स को जो है देखना पड़ता है और एनालाइज करना पड़ता है। तो बुक्स जो हैं हमें बताती हैं, बुक्स हमें ये बताती हैं कि What is the difference between right and wrong, ठीक है। अगली लाइन क्या है कि some books are to be tasted, other to be swallowed and some others to be change to choose to be digest, ठीक है। इसका ये मतलब है कि अब जो बुक्स हैं, कुछ बुक्स हैं उनकी कैटेगरी बताई हुई है कि अब कुछ बुक्स हैं वो ऐसी होती हैं जो चबाई जा सकती हैं, यानी वो खाया जाता है, और कुछ डाइजेस्ट होती हैं, ठीक है। उसका ये मतलब है कि हमारे अंदर चली जाती हैं। अब इसमें टेस्ट वाली बुक्स जो होती हैं उसमें जो है वो स्पेशल अटेंशन की ज़रूरत होती है, ठीक है, मतलब हम उनको याद करने की ज़रूरत नहीं होती। फॉर एग्जांपल मैथमेटिक्स वगैरह हो गए, ठीक है। और जो जो दूसरी बुक्स होती हैं, जो स्वेलोज वाली बुक्स होती हैं, जिसमें हमें थोड़ी थोड़ी सी अटेंशन लेनी पड़ती है, जैसे नॉवेल्स वगैरह हो गए जो हम कोर्स वगैरह में पढ़ते हैं, ठीक है। इस तरह जो डाइजेस्टेड बुक होती हैं उनको कंप्लीट अटेंशन देनी होती है, जिनको हमें एनालाइज करना होता है, जिनको हमें इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। लाइक इस तरह जो नॉवेल्स हैं जिनको हम इंटरप्रेट करते हैं और एनालाइज करते हैं, जैसे हमने हेमलेट जो पढ़ा था, हेमलेट बुक है, ठीक है, उनको एनालाइज किया है, या हमने एक और स्टडीज़ के रिलेटेड बुक्स पढ़ी हैं जिनको हमने डीप में जाकर एनालाइज किया था, उसको कंस्ट्रक्ट किया था, उसके बारे में एक एक चीज़ जानी थी, ठीक है। तो वो डाइजेस्टेड नॉवल होते हैं, ठीक है। इस तरह जो नेक्स्ट लाइन है वो reading more awful man confess a reading man, ठीक है। इसमें इसमें क्या बताया हुआ कि रीडिंग क्या है कि वो बंदे को वाइज बनाती है, ठीक है, इंट्रोडक्टिव बनाती है, कम्यूनि उसकी जो कम्युनिकेशन होती है ना दूसरों के साथ, वो जो है वो उसको अच्छा बनाती है, ठीक है। हमारे दूसरों के साथ जो है वो पर्सनली जो नॉलेज है, ठीक है, उसको इंक्रीज़ करती है, ठीक है। कि जब आपके पास अल्फाज अच्छे होंगे, आप लोग अपने अल्फाज को इंटरप्रेट सही से कर पाओगे, ठीक है। कुछ लोग जो होते हैं वो आपके अल्फाज जो हैं वो आपका असल तारुफ़ होता है ना, वो आपके बारे में बता रहे होते हैं कि ये बंदा पढ़ा लिखा है, एजुकेटेड है या नॉन एजुकेटेड है। तो इस तरह वो स्टडिंग क्या क्या करती है कि वो आप लोगों की कम्युनिकेशन को बेहतर बनाती है, ठीक है, ये बताया हुआ इधर। Furthermore, uh, it is still of comprehensive for uh, innovative writing because of full man is located to uh, read. ठीक है, इस तरह इस बंदे में ना जो है इनोवेटिव होता है, ठीक है, वो नई चीज़ें जो है क्रिएट करता है, न्यू आइडियाज़ को जनरेट करता है। इस तरह जो रीडिंग है वो रीडर को जो है वो डिफरेंट डिफरेंट करती है, डिफरेंट डायरेक्शन बताती है, डिफरेंट डायमेंशन बताती है, ठीक है। नॉलेज के मतलब हमें हेल्प करती है हमारी थॉट्स में, मतलब हमारी प्रॉब्लम्स, ठीक है, और जो लॉन्ग पीरियड के लिए हम लोगों को हमारी जो प्रॉब्लम है उनको दूर कैसे करना है, उनको हल कैसे करना है, वो बताती है कि हमारे जो और बताती है कि हमारे जो शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स हैं वो क्या हैं और हमारे लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स। इस तरह जो हमारी राइटिंग है वो हमारी वीकनेस को रिमूव करती है, हम मतलब हमें बताती है कि हमारी जो हमारी मदद करती है, how should we perfect in all these field. इस तरह ही बेकन ने हमें एक्सप्लेन किया है कि हम फैक्ट्स को मेमोराइज़ कर सकें। अगर कोई जो है वो पर्सन है, वो रिज़र्व करता है, मतलब जो है वो डिस्क्लोज नहीं कर रहा, वो कम्युनिकेट नहीं कर रहा, इंटरेक्ट नहीं कर रहा, ठीक है, तो वो अपनी विट को इम्प्रूव करे। तो वो कहता है कि जो इम्प्रूव कर सकता है वो इस चीज़ को राइटिंग के कैसे इम्प्रूव कर सकता है, अगर ऐसा होता है तो वो रीड, मतलब अगर वो राइटिंग नहीं कर रहा, ठीक है, वो कुछ इम्प्रूव नहीं कर रहा, तो इसका मतलब है वो रीडिंग ही नहीं कर रहा, मतलब वो स्टूपिड पर्सन है, ठीक है। Moreover, Bacon described if a man writes write uh, until her he had to learn uh, uh, attract manners to remember all the reading, ठीक है। एग्जाम फॉर एग्जांपल अगर कोई बंदा है बहुत ही कम, ठीक है, लिखता है, इसका मतलब है कि वो उसकी मेमोरी अच्छी है, ठीक है, उसको लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसको बुलेट पॉइंट बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। और अगर if a man interacts and like he should hear a personal, मतलब इसका मतलब है अगर वो इंटरेक्ट कर रहा है तो वो ऑब्जर्व ज़्यादा कर रहा है, ठीक है। ये still makes man wise poet sweets mathematics. फिर वो बेकन ने चीज़ों को डिस्कस किया हुआ है, इन हिस्टोरिकल हिस्ट्री को डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। जो हिस्ट्री है वो हमारी विजडम के बारे में बताती है, ठीक है, हमारे एंसेस्टर्स के बारे में बताती है। फिर वो कहता है कि जो मैथमेटिक्स है वो हमारे इंटेलेक्चुअल्स को क्रिएट करती है, ठीक है। और जो फिर वो बताता है कि जो पोइट्री है वो क्या करती है, वो हमारी इमेजिनेशन को इंक्रीज़ करती है। और फ़िलासफ़ी क्या है, ठीक है, फ़िलासफ़ी जो है वो फ़िलासफ़ी जो है वो तमाम चीज़ें उसमें आ जाती हैं, वो हमारी डीपनेस थिंकिंग होती है। फ़िलासफ़ी जो हमारी जो है जो ऐसी ब्रांच है जो हर सब्जेक्ट को कवर करती है, जैसे फ़िज़िक्स हो गया, ठीक है, केमिस्ट्री हो गया। तो इन शॉर्ट क्या है कि ये हमें न्यू वर्ल्ड जो है उसके बारे में बताती है, ये हम थिंकिंग को ब्रांड करती है, ठीक है, हमें थिंकिंग को बढ़ाती है, ठीक है। Logic and dialectic still man in arguments, ठीक है। और इसका ये मतलब है कि ये लॉजिक और रीजनिंग है ना, ये लास्ट पॉइंट है, ठीक है। लोगों के साथ हमारा आर्गूमेंट कैसे करना है, ठीक है, ये हमें सिखाता है। हमने पॉइंट ऑफ व्यू हमारा क्या होना चाहिए, ठीक है, ठीक है, डिफरेंट हमें लोगों चीज़ों को डिफ्रेंशिएट कैसे करना है, ठीक है, चीज़ों को देखना कैसे है, तो इस चीज़ के बारे में ये सब कुछ बताता है। इसके बाद ये बयान किया है कि यहाँ पे एक टर्म यूज़ हुई है, लैटिन टर्म यूज़ हुई है, ठीक है, अबाउट स्टडिया इन मॉल्स। इसका मतलब ये है कि जो अबाउट है उसका ये मतलब होता है कि गो अवे, ठीक है, यानी कि डिसअपीयर होना। और स्टूडियो का जो और जो स्टूडियो वगैरह और जो मॉल्स होता है उसका मतलब होता है मोराल्स, करेक्टर। इसका ये मतलब होता है कि वो हमें बता रहे होते हैं कि जो स्टडीज़ हैं वो हमारी हैबिट्स बन गई है जो हमें पास ऑन करते हैं, ठीक है, इनटू वन, ठीक है, करेक्टर और थिंग्स। इसका मतलब यह है कि जो नॉलेज है हमारा हमें प्रोवाइड कर रहा है, ठीक है, और हम इसे आगे प्रोवाइड कैसे करें, यानी कि जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है, आप किसी और को पढ़ाएँ बताएंगे, ठीक है, और वो आगे किसी और को, तो ये एक प्रोसेस चल जाएगा, ठीक है। तो इस तरह यह है कि नॉलेज जो है वो हम कैसे प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है, हम चीज़ों को कैसे पास ऑन कर रहे हैं, ठीक है, टू अनदर, ठीक है। इसके बाद इसने बताया हुआ है कि ये हम ये कंसिडर कर हम ये कंसिडर करते हैं कि बंदा डल है, तो बंदा वो अगर वो बंदा डल है तो वो रीडिंग कर रहा है, ठीक है, बेकन ये कहता है, ठीक है। उसके बाद ये कि हर बंदे में एक गॉड गिफ्टेड टैलेंट होता है, ठीक है, वो उसको यूज़ कर सकता है, वो हर बंदे में ही होता है, ठीक है। अगर एक बंदे के एक वर्थ है वो एक जगह टिक रही है तो उसको लर्न कर सकते हैं, ठीक है, वो अब उसको लर्न करके अपनी जो वर्थ है उसको इंक्रीज़ कर सकता है, ठीक है। और हर बंदे के जो माइंड होता है वो उसकी जो वीकनेस होती है उसको दूर कर सकता है, ठीक है। अब हर बंदे का जो माइंड होता है, माइंड लेवल होता है, थिंकिंग लेवल होता है, ठीक है, वे ऑफ टॉक होता है, ठीक है, वो डिफरेंट होता है, ठीक है, एक दूसरे से, ठीक है। तो वो उसको बेहतर कैसे कर सकता है अपनी स्टडी के ज़रिए। तो बेसिकली फ्रांसिस बेकन ने Of Studies essay में स्टडीज़ के बारे में बताया, बुक्स के बारे में बताया कि लोग जो हैं वो डिलाइट का वर्ड यूज़ किया कि जो डिलाइट का वर्ड इसलिए यूज़ किया है कि वहाँ के लोग जो थे अपनी अपनी स्टडीज़ के ज़रिए अपनी इंटेलेक्चुअल को इंक्रीज़ कर सकते हैं, अपने माइंडसेट बना सकते हैं, ठीक है। और बुक्स जो हैं वो इंसान को एस्थेटिक प्लेजर देती हैं, ठीक है, बुक्स की डिफरेंट टाइप्स हैं, ठीक है। तो वहाँ के लोग जब थे अपनी क्वेश्चन को रेज़ करने के लिए बुक्स पढ़ते थे, ठीक है। तो वो इन चीज़ों को, सब चीज़ों को डिस्कस है। तो ये आज का हमारा ऐसे था, ठीक है, हमारा ऐसे था Of Studies जिसे लिखा है फ्रांसिस बेकन ने, ठीक है। और इसमें हमने डिफरेंट चीज़ों को पढ़ा, ठीक है। हो आई होप आपको समझ आई होगी। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।